हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वाले वीडियो में हमने देखे थे three side effects of malnutrition, mineral malnutrition, vitamin malnutrition and protein malnutrition. इन तीनों के बारे में हमने पढ़ा था और इससे हमने ये भी जाना हमें सारे न्यूट्रिशन इक्वल क्वांटिटी में लेना चाहिए ताकि हम फिट रह सकें। तो सब अच्छे क्वांटिटी में न्यूट्रिशन लेते हैं ना, घर पे हर चीज़ न्यूट्रिशन एकदम लिमिटेड क्वांटिटी, इक्वल क्वांटिटी में हमें डेली लेने चाहिए। तो अब उसके आगे हम नेक्स्ट टॉपिक कंटिन्यू करते हैं, ह्यूमन हेल्थ। अब ह्यूमन हेल्थ में पहला टॉपिक क्या है, वाटर के बारे में। तो इसमें क्या लिखा हुआ है वाटर के बारे में, water should not have visible particles. Water में जब हम कोई पानी पीते हैं उसके अंदर छोटे-छोटे पार्टिकल्स नहीं दिखने चाहिए, इन it means वो इम्प्योर वाटर है, प्योर नहीं है। सेकेंड पॉइंट क्या लिखा हुआ है, should not have harmful microbes. Second में क्या बताया कि उस पानी के अंदर हार्मफुल माइक्रोब्स नहीं होने चाहिए जो हमको तकलीफ पहुंचाए या जिससे हम बीमार हो जाएं। थर्ड पॉइंट क्या है, pH of water should not, should be balanced. जो पीएच ऑफ वाटर है वो बैलेंस्ड होना चाहिए, इक्वल क्वांटिटी में होना चाहिए, ना ही ज़्यादा उसमें एसिड होना चाहिए ना ही उसमें बेस होना चाहिए, एकदम इक्वल पीएच जो वाटर का पीएच होना चाहिए वो बैलेंस्ड होना चाहिए। फोर्थ पॉइंट क्या बताया हुआ है, water must have adequate amount of dissolved oxygen. Water के अंदर एक इक्वल क्वांटिटी के अंदर डिसॉल्व ऑक्सीजन प्रेजेंट होना चाहिए ताकि हम लोग उसको पी सकें। अब नेक्स्ट क्या बताया है, जो वाटर जो है उसके अंदर क्या-क्या मेंटेन होता है जिसकी वजह से हमें प्रॉब्लम्स नहीं होती और वाटर क्या-क्या हम, हमें किस चीज़ में हेल्पफुल होता है हमें पीने से। तो इसमें क्या बता रखा है कि water helps our body to carry out different responsibilities. Water क्या करता है, अलग-अलग तरह की रेस्पॉन्सिबिलिटीज करता है। जैसे हमारी बॉडी है उसके अंदर कितना सारा वाटर प्रेजेंट होता है तो वो अलग-अलग फंक्शन भी करता है। हर बॉडी पार्ट के अंदर हमारे वाटर है, इसलिए हम आज जिंदा है, बिना पानी कोई नहीं रह सकता। इसलिए हमें दिन में आठ ग्लास तो पानी के पीने चाहिए, ऐसा डॉक्टर्स भी कहते हैं। तो आगे क्या बता रखा है, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज के बारे में। तो अब इसमें क्या बोला है, जो metabolism of body works in a proper way if adequate amount of water is drunk. जितने भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती है वो अच्छी तरीके से परफॉर्म होंगी। जैसे एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म हम पढ़ते हैं तो हम अगर अच्छी क्वांटिटी में पानी पियेंगे तभी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज परफॉर्म हो पाएंगी। तो हमें अच्छे तरीके से पानी भी पीना है और कितने ग्लास पीने हैं दिन में, आठ ग्लास। अब आगे क्या बताया है, third point, toxic elements come out. जब हम अच्छा और प्योर वाटर पीते हैं तो जो हमारे बॉडी के अंदर टॉक्सिक एलिमेंट्स जो हमारी बॉडी के लिए सही नहीं है वो वाटर के थ्रू कम आ जा, बाहर आ जाते हैं, एक्सक्रीट आउट हो जाते हैं। फोर्थ पॉइंट क्या बता रखा है, डज नॉट फील टायर्ड। अगर हम लोग पानी पीते रहते हैं तो हम हमारी बॉडी को टायर्ड नहीं होने देते, हमारी बॉडी स्वस्थ रहती है, एकदम फिट और फाइन रहती है, जिससे हमें हमारे अंदर एनर्जी बनी रहती है। फिफ्थ पॉइंट फिर इसी बारे में, हेल्दी एंड एनर्जेटिक। हम जब पानी पीते रहते हैं तो हम हेल्दी भी रहते हैं, एनर्जेटिक भी रहते हैं, इसी वजह से हम टायर्ड भी नहीं होते, हमें नींद भी कम आती है और हमें पानी पीते रहना चाहिए ताकि हम फिट और फाइन रहें। अब नेक्स्ट सिक्स पॉइंट क्या दे रखा है आगे, Water maintains adequate amount of fibers in the body that improves our immunity power and susceptibility to disease decreases. अब इसमें क्या बता रखा है, जो फाइबर्स जो हैं हमारी बॉडी के अंदर जो प्रेजेंट है वो क्या करते हैं, हमारी इम्यूनिटी पावर को अच्छा करते हैं और susceptibility to disease decreases means कोई चीज़ें जो हमारी बॉडी के अंदर टूटती वगैरह है या ख़राब होती है उनको भी अच्छे से मेंटेन करती है, वापस ढंग से बनाती है। हमारा जो वाटर जब हम ड्रिंक करते हैं तो हमारी बॉडी के अंदर कोई चीज़ ख़राब हो रही है तो वो इम्प्रूव होती है, हमारी इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाती है और ससेप्टिबिलिटी टू डिजीज़ इंक्रीजेज मतलब कोई चीज़ें डिजीज़ को बढ़ा रही है या ख़राब कर रही है उन्हें वापस से उनकी जो क्षमता है उनको कम कर देती है पानी पीने से। अब सेवन्थ पॉइंट क्या हो रहा है, अब fat is not deposited, fat deposit नहीं होता हमारी बॉडी में, कब, जब हम अच्छे से पानी पियेंगे। एट्थ पॉइंट क्या दे रखा है, removes kind of allergy to the body. हमारी बॉडी के अंदर का, काफ़ी तरह की एलर्जीज हो जाती है, काफ़ी लोगों को कहते हैं हमें ऐसी एलर्जी है, कोई कहता है हमें उस तरह की एलर्जी है। तो अगर हम अच्छी क्वांटिटी में पानी पीते हैं रेगुलर तो हमारे एलर्जी की भी चांसेस कम हो जाती है। नाइन्थ पॉइंट क्या दे रखा है कि in addition to that infection to lungs, asthma and intestinal disease also do not occur. अगर ऐसा कुछ है तो हमारे अंदर जैसे बॉडी के अंदर काफ़ी डिजीज़ हो जाती है, लंग्स से रिलेटेड, अस्थमा, इंटेस्टिनल डिजीज़ जो है वो भी कम हो जाती है पानी पीने से। इन सबसे हम दूर होते चले जाते हैं, कब, जब हम अच्छे से पानी पियेंगे। अवॉइड्स डेंजर ऑफ कैलकुलस, ये क्या है, किस तरह की बीमारी है, कैलकुलस को हम बोलते हैं पथरी। हम अच्छे से पानी पीते हैं तो पथरी नहीं होती, ऐसा डॉक्टर्स नहीं कहते ज़्यादा ज़्यादा पानी पिया करो पथरी की प्रॉब्लम नहीं होगी। कॉमन कोल्ड की भी चांसेस कम हो जाती है अच्छे से पानी पीने के लिए। तो हमें अच्छी क्वांटिटी में पानी पीना चाहिए ताकि हम बीमार नहीं हो। कितना पानी पियेंगे अब हम रोज? आठ ग्लास। कब? डेली, दिन में, हर रोज। अब नेक्स्ट टॉपिक हम देखते हैं side effects of contaminated water. तो इसके अंदर फर्स्ट पॉइंट हम क्या पढ़ेंगे, पहले तो ये कि साइड इफेक्ट्स कंटामिनेटेड वाटर के होते ही क्यों हैं।
क्योंकि हम गंदा पानी पीते हैं, इम्प्योर वाटर पीते हैं। उस इम्प्योर वाटर के अंदर पता नहीं किस कितने एनिमल्स रहते हैं, काफ़ी ऐसे छोटे-छोटे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, जिन्हें हम देख नहीं पाते और पी लेते हैं, उन चीज़ों से हम बीमार हो जाते हैं। इसलिए आजकल हम लोग आरओ और ये सब यूज़ करते हैं ताकि हम लोगों के अं-, उसके अंदर कोई पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होने चाहिए। और सबसे पहली चीज़ तो जब हम कोई पानी पीते हैं तो ज़्यादा बेस्ट कब होता है, हमें उसे गर्म करके पीना चाहिए ताकि कुछ बैक्टीरिया या कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो वो मर जाते हैं एक प्रॉपर हीट देने पे। तो अब इसके अंदर हम देखते हैं हमें क्या-क्या साइड इफेक्ट्स होते हैं। फर्स्ट पॉइंट दे रखा है डिजीज ग्रिप। इसके अंदर क्या है, many diseases grip us if the potable water is contaminated. ऐसी काफ़ी तरह की डिजीजेस हो जाती है अगर पानी गंदा होता है। और सेकेंड पॉइंट क्या दे रखा है इसके अंदर, diseases are caused by the presence of pathogenic micro organism. ये क्या है, पानी के अंदर काफ़ी ऐसे पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं जिनकी वजह से हमें डिजीजेस हो जाती हैं। और ये किस तरह के पैथोजेंस होते हैं, जैसे कि वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, प्रोटोजोआ हो गया, वॉर्म्स हो गए। तो ये सारे क्या होते हैं, हमें डिजीज़ इफेक्ट करते हैं हमारी बॉडी को, जिससे हमें डिजीज़ हो जाते हैं। और किस तरह की डिजीजेस, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ दे रखा है कॉलेरा, डायनेस्ट्री, ये ऐसे डिजीजेस हैं जो हमें गंदा पानी पीने से हो जाती हैं। और भी किस तरह की डिजीज़, कम्युनिकेबल डिजीज़, जैसे हम वाटर पी लिया, एयर के थ्रू हमें हमारे अंदर आ जाती है, तो वो भी बहुत सारी डिजीज़ होती है जो हमें इफ़ेक्ट करती है। जैसे कि सबसे डेंजरस डिजीज़ इसके अंदर क्या-क्या होती है, हेपेटाइटिस हो गया, फ्लू हो गया, टाइफाइड हो गया, जोंडिस हो गया, तो इन सबसे हमें प्रॉब्लम होती है। जोंडिस एक कॉमन है जो हम सब जानते हैं इसके बारे में, जिसे हम पीलियो पीलिया के नाम से जानते हैं। तो बेटर रहता है हमें पानी पीना चाहिए, अच्छी क्वांटिटी में पीना चाहिए। दिन में कितने ग्लास पीना चाहिए, आठ ग्लास पीने चाहिए। और कोशिश करना चाहिए कि हम उसे ज़्यादा से ज़्यादा गर्म करके ही पिएं। अब इसमें देखो आगे क्या बता रखा है, इसमें एक डिजीज़ का नाम बताया है ड्रैक्यूनकुलाइसिस। ये एक बहुत बड़ी सीरियस प्रॉब्लम थी राजस्थान में, कब, 2000 ईयर से पहले। और अब तो क्या चल रहा है 2020, बट 2022, अब देखो 20 साल से पहले, ये 20 साल हो गए, अब ये सीरियस प्रॉब्लम जो है वो कम हो गई राजस्थान में। ये डिजीज़ जो थी 2000 सन के अंदर थी। तो इससे क्या होता था, इस ड्रैक्यूनिक्लिसिस के अंदर एक एजेंट होता है, उसमें वॉर्म होता है, ये एक अर्थ वॉर्म देखा है ना हमने, ये उसी तरह का दिखता है। तो इसके अंदर क्या होता है, ड्रैक्यूनिकाइसिस तो डिजीज का नेम है, और ये किससे होता है, ड्रैक्यूनकुलस मैडेनेसिस, उस वॉर्म का नाम है जिससे ड्रैक्यूनलाइसिस डिजीज होती है। और ये कैसे होती है, इसके अंदर जो ड्रैक्यूनलाइसिस मैडेनेसिस है वो एक फीमेल है, तो वो फीमेल क्या है, एग देती है, कहाँ पे देती है? पानी के अंदर, होस्ट से बाहर। होस्ट क्या हो गए? ह्यूमन बीइंग। ऐसा नहीं है हमारी बॉडी के अंदर जाके एग्स देगी, नहीं, पानी के अंदर उसने एग दिए और वो अगर गंदा पानी हम लोग पी लेते हैं तो हमें ये डिजीज़ हो जाती है, जिससे हमें बहुत हार्मफुल हो सकते हैं, हमारी बॉडी को ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है। तो बेस्ट रहता है पानी को गर्म करके पीना चाहिए और हमें गंदा पानी नहीं पीना चाहिए। इसलिए हमें कहते हैं हमेशा फ्रेश वाटर पीना चाहिए, उसको गर्म करके पीना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। अब आगे देखो, no patient of dracunculiasis has been found after the year 2000। अब कोई भी पेशेंट नहीं मिला 2000 के बाद, 2000 ईयर के बाद ड्रैक्यूनकुलोसिस का। क्यों? क्योंकि जो एफर्ट दिए गए थे नैरो एब्यूलेशन प्रोग्राम, एक ऐसा प्रोग्राम चलाया गया था जिसके अंदर अच्छा फ्रेश वाटर पीने के लिए कहा जाता था और बोला जाता था कि हमेशा उसको बॉइल्ड करके पियो और गर्म करने के बाद उसको ठंडा करो, हमेशा यूज़ करने से पहले। जैसे कि अब हम ब-, और जैसे हम गन, जैसे पॉन्ड्स और ये रिवर्स होते हैं, हम वहाँ जाके कपड़े धोने लग जाते हैं, नहाने लग जाते हैं, तो वहाँ पे ये सब चीज़ें भी बंद करी गई ताकि वो पानी साफ़ सुथरा रहे। इसलिए हम बोलते हैं healthy tomorrow is where there is healthy water. हमारा हेल्दी कब टुमारो होगा? जब हम कब आगे स्वस्थ रह पाएंगे? जब आज का पानी जो होगा वो साफ सुथरा होगा और हेल्दी होगा। इसलिए हमें ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए। तो आज के हमने टॉपिक पढ़ लिए हैं, उसके आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चंस देखते हैं, क्या-क्या क्वेश्चंस हैं। What should be the qualities of drinking water? साफ सुथरे पानी की क्या-क्या क्वालिटीज होती है वो हमें बतानी है, जो हम पी सकते हैं। Question number second, write down the harmful effects of contaminated water. गंदे पानी से क्या-क्या हार्मफुल इफेक्ट्स हो सकते हैं हम लोगों को, उनके बारे में बताना है। Question number third, diseases like cholera, dysentery are caused by which pathogens? ऐसी जो ये डिजीजेस हैं कॉलेरा, डायनेस्ट्री, ये किन पैथोजेंस से होती है, हमें उनके नाम बताने हैं। Question number fourth, which dangerous disease are caused by contaminated water? इन ऐसी कौन सी डेंजरस डिजीज हैं, खतरनाक बीमारियां हैं जो गंदे पानी से हो सकती है, उनका, उनके नाम बताने हैं। Question number fifth, write the name of the causing agent of dracunculiasis. हमें उस एजेंट का नाम बताना है जिससे ड्रैक्यूनलाइसिस डिजीज होती है। तो ये सारे क्वेश्चन हमें सॉल्व करने हैं। साथ में हम लोग क्या ध्यान रखेंगे, हम रोज पानी पियेंगे, कितने ग्लास? 8 ग्लास पानी पियेंगे ताकि हम एनर्जेटिक रह सके, हेल्दी रह सके, फिट और फाइन रह सके, ताकि हमें कोई डिजीज ना हो पाए। तो हम डेली अच्छे से पानी पियेंगे और कैसे? गर्म करके पियेंगे। Okay, good bye.